नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel Apprenticeship India Adda में। दोस्तों, डीजीटी की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो AITT supplementary exam November 2022 के रिगार्डिंग है। डीजीटी के जो ऑफिशियल वेबसाइट है NCVTMIS portal पर ही अपडेट किया गया है वो नोटिस। इसमें जो सप्लीमेंट्री एग्जाम नवंबर में होने वाला है, इसमें कौन से आईटीआई के बच्चे जो इसमें पेपर दे सकते हैं, जो जिनका किसी कारणवश परीक्षा छूट गया वो भी दे सकते हैं, या जिन्होंने जिनका सीबीटी एग्जाम हुआ था उनको जीरो नंबर या एक नंबर मिला है वो भी दे सकते हैं, और जिनका फीस पेमेंट नहीं हो पाया था वो भी अपना एग्जाम नवंबर में दे सकते हैं। इसके लिए डीजीटी की तरफ से पूरा गाइडलाइन जारी कर दिया गया है। और यहाँ पर आप जैसे आएंगे तो आपको इस वेबसाइट पे आएंगे डीजीटी के एमआईएस पोर्टल पर, तो आपको यहीं पर नोटिफिकेशन न्यूज़ अपडेट करके यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहीं पर देखने को मिलेगा आएगा सप्लीमेंट्री AITT exam 2022 के रिगार्डिंग। यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। आप स्क्रीन पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर भी एक लाइनिंग चल रही होगी, ये वाली लाइनिंग भी जो यहाँ पर बताया गया है। और इसमें यह भी बताया गया कि जो आईटीआई सेमेस्टर हैं या एनुअल हैं तो वो भी यहाँ पर पेपर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उनके लिए भी। जो सेमेस्टर है जो एनुअल है वो भी पेपर दे सकते हैं। इसके लिए उन्होंने जो क्राइटेरिया बनाया है उसके लिए आप वहाँ पर एलिजिबल होना चाहिए। जो आईटीआई ट्रेनिंग है सप्लीमेंट्री एलिजिबल होंगे तो उनको एग्जाम का देने की मौका दिया गया डीजीटी की तरफ से। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके मैंने यहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर नोटिफिकेशन ओपन हो गया है। इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है और यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में भी दिया है, आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर देख लो जो डीजीटी की तरफ से लेटर जारी किया गया है वो यहाँ पर देख सकते हैं 17 अक्टूबर 2022 को जारी किया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं Ministry of Skill Development and Entrepreneurship Director of General Training. और यहाँ पर इन्होंने सभी ऑल स्टेट और ऑल you unitary director को यहाँ पर दिया गया, जो सीटीएस यानी क्राफ्ट क्राफ्ट ट्रेनिंग स्कीम होता है जिसे आईटीआई बोलते हैं, वो all regional director and skill development entrepreneurship को दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सब्जेक्ट के रिगार्डिंग यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने बताया कि all all India trade test AITT supplementary exam 2022 CBT के रिगार्डिंग यहाँ पर बताया गया। यहाँ पर सप्लीमेंट्री ट्रेनिंग जो एनुअल और सेमेस्टर दोनों के लिए यहाँ पर ये नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। जी जिनका किसी कारण भी परीक्षा छूट गया है तो वो अपना पेपर यहाँ पर दे सकते हैं। डीजीटी के द्वारा एक मीटिंग कराया गया था जिसमें वीसी मीटिंग बोलते हैं, वो सभी एग्जाम कंट्रोलर को यहाँ पर बुलाया गया। ऑल स्टेट 30 सितंबर 2022 को कराया गया था। इसी के रिगार्डिंग डीजीटी की तरफ से एक सीबीटी एग्जाम के लिए ऑल सप्लीमेंट्री ट्रेनिंग के लिए एक निर्णय लिया गया, जिसके प्लानिंग कर किया गया है। उसमें आपको एग्जाम देने देने की बात कही गई है, आपको एग्जाम लिया जाएगा, वहाँ से डिसीजन ले लिया गया है डीजीटी की तरफ से। अब आपको एग्जाम लेने के लिए कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, तो यहाँ पर बैच संख्या बताई गई है और ट्रेनिंग का टाइप टाइप बताया है। जो ट्रेनिंग है, जैसे अगर आप यहाँ पर बताया गया जो 18-19 के कैंडिडेट है, जो जिनका वन ईयर या सिक्स मंथ का आईटीआई कोर्स है और उन्होंने एडमिशन 18-19 सेशन में लिया है, तो वो भी वो भी अपना एग्जाम दे सकते हैं। और जो 18 से 20 वाले सेशन है, यानी उनका एनुअल एग्जाम है, तो वो दो वर्षीय हैं या एक वर्षीय हैं, तो वो भी अपना एग्जाम दे सकते हैं सप्लीमेंट्री में। और जो 19 से 20 के वन ईयर सिक्स मंथ वाले कोर्स हैं, वो भी अपना एग्जाम दे सकते हैं। और 19 से 21 वाले जो दो वर्षीय कोर्स हैं, वो भी सेशन वाले यहाँ पर सप्लीमेंट्री एग्जाम दे सकते हैं। और 20 से 21 वन ईयर सिक्स मंथ जिनका है, वो भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। और 20 से 22 वाला दो वर्षीय जो कोर्स है, टू ईयर कोर्स, वो भी यहाँ पर सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम दे सकते हैं। और यहाँ पर ये एनुअल और सेमेस्टर के लिए दोनों के लिए है, यहाँ पर बताया गया। आगे हम आपको पूरा यहाँ पर दिखाएंगे। यहाँ पर 21 और 22 के लिए वन ईयर सिक्स मंथ वाले कोर्स जो एडमिशन लिया है, जिनका वन ईयर या सिक्स मंथ है, वो भी एग्जाम दे सकते हैं। और जिनका यहाँ पर 21 से 22 दो ईयर्स कोर्स है, यानी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर दोनों में अगर उनका सप्लीमेंट्री एग्जाम देना है, किसी कारण उनको बैक लग गया है या एग्जाम वो दे नहीं पाए हैं या एग्जाम छूट गया है या उनका फीस पेमेंट नहीं हो गया, किसी भी प्रकार से अगर उनका पेपर छूट गया है, तो वो सभी ट्रेनिंग जो आईटीआई ट्रेनिंग है वो कंसाइट किए जाएंगे वो सप्लीमेंट्री एग्जाम में, तो वो अपना सप्लीमेंट्री एग्जाम यहाँ पर दे सकते हैं। डीजीटी की तरफ से ये नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। और यहाँ पर यह भी बताया गया कि ऑल सेमेस्टर ट्रेनिंग यानी 2017 से 2018 2014 से 2017 के बीच जितने भी कैंडिडेट आईटीआई करते थे वो सेमेस्टर में काउंट किए जाते हैं, उनका एग्जाम सेमेस्टर में होता था, तो वो सेमेस्टर वाले भी सप्लीमेंट्री एग्जाम दे सकते हैं। अगर वो परीक्षा में फेल हैं या किसी कारण उनका मार्क्स अपडेट नहीं हो पाए है तो वो यहाँ पर पेपर दे सकते हैं, क्योंकि उनको यहाँ पर सप्लीमेंट्री में काउंट किया जाएगा और वो सप्लीमेंट्री ट्रेनिंग कहे जाएंगे और वो यहाँ पर दे सकते हैं। और जो इसके पहले जो लेफ्ट ओवर ट्रेनिंग में पेपर दिए थे वो काउंट किए गए थे लेफ्ट ओवर में, अगर उनका भी अगर पेपर छूट गया है तो वो सभी यहाँ पर सप्लीमेंट्री में काउंट किए जाएंगे। उनका एग्जाम नवंबर में 25 तारीख को लिया जाएगा। ये डीजीटी की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो यहाँ पर ये जो बताया गया डीजीटी की तरफ से, आप यहाँ पर देख सकते हैं, इन्होंने बताया है कि ITI can be filling eligibility MIS portal, मतलब आप अपने आईटीआई से जाके वहाँ से बात करना होगा। अपने आईटीआई में, चाहे वो वो गवर्नमेंट आईटीआई हो या प्राइवेट आईटीआई हो, उनका 25 नवंबर का पेपर होने वाला है। आप अगर एलिजिबल हैं सप्लीमेंट्री एग्जाम के लिए तो आप अपने आईटीआई में जाके इनके बारे में बताइए। और अपना सीबीटी एग्जाम का फीस जो होता है वो आपको सी सीबीटी एग्जाम का फीस एमआईएस पोर्टल पर अपडेट करना है, जिसका लिंक ओपन हो चुका है। पच्चीस से पच्चीस से दस नवंबर तक आप फीस पेमेंट कर सकते हैं। एलिजिबल ट्रेनिंग यहाँ पर बताया गया है, तो आप सीबीटी एग्जाम दे सकते हैं। इसके लिए लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा पच्चीस से दस। यहाँ पर पूरी एक्टिविटीज़ यहाँ पर बताई गई हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप eligible eligibility for the supplementary training on NCVTMIS portal यहाँ पर बताया गया पच्चीस अक्टूबर 2022 से 10 नवंबर 2022 तक आपका एलिजिबल कैंडिडेट जो हैं वो एमआईएस पोर्टल पर अपना फीस पेमेंट कर सकते हैं और यहाँ पर अपनी जो डिटेल अपडेट करा सकते हैं। और जो आपकी सेंटर मैपिंग होगी वो 10 नवंबर से 15 नवंबर तक होगी। और आपका हॉल टिकट जो होगा वो 20 नवंबर से 2022 से 25 नवंबर 2022 तक आप डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि आपका 25 नवंबर का एग्ज़ाम है तो आप एग्ज़ाम के डेट तक ही आप अपना हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं या अपने आईटीआई से ले सकते हैं। तो आप आप इससे पहले अपने आईटीआई में जाके आप 24 तक ले लें, 22 तक ले लें, क्योंकि आपको हॉल टिकट मिल जाएगा। क्योंकि लास्ट डेट तक इंतज़ार ना करें, क्योंकि 25 को आपको एग्ज़ाम ही है। फिलहाल आप अगर 25 को भी एग्ज़ाम लेने, एग्ज़ाम के डेट पर भी अगर आप हॉल टिकट लेने जाएंगे तो अपने आईटीआई में तो भी आपको हॉल टिकट मिल जाएगा, आपका एडमिट कार्ड आप वहाँ से एग्ज़ाम दे सकते हैं। ये इसके लिए यहाँ पर बताया गया। आपका अगर ये सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम छूट जाता है तो आप अब नेक्स्ट छः महीने बाद ही आपको एग्ज़ाम देने को मौका मिलेगा। इसलिए आप यहाँ पर अपनी एक्टिविटीज़ जो है अपने आईटीआई से बात करके आप वहाँ पर जाके ये काम ओके करा लीजिए ताकि आपका एग्ज़ाम हो सके। ये जो डायरेक्टर हैं, ज्वाइंट डायरेक्टर हैं टी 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 सेल विद्यानंद जी के द्वारा यहाँ पर यह नोटिस पब्लिश किया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो आशा है आपको समझ में आ गया होगा कि फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो बेहिचक कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, हम आपको वहाँ पर टोटली रिप्लाई दे देते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दिया है, आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। पहले लिंक जो है वो टेलीग्राम से है, आप टेलीग्राम पर भी आपको इस चैनल पर टेलीग्राम पर भी ये नोटिस मिल जाएगा। और अगर लिंक दूसरे नंबर पे इसका नोटिफिकेशन दिया है official website M I S portal का, यहाँ से भी आप नोटिस डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर जो एक बार दोबारा हम आपको बता दें, क्योंकि यहाँ पर जो सेमेस्टर और एनुअल ट्रेनिंग है आईटीआई की, वो दोनों लोग नवंबर 2022 में सीबीटी एग्जाम दे सकते हैं। वो किसी भी कारण से सीबीटी एग्जाम में फेल हुए हैं तब भी वो यहाँ पर जाके वो अपना एग्जाम दे सकते हैं, क्योंकि ये डीजीटी की तरफ से फाइनली ये डिसीजन ले लिया गया कि आपकी 25 नवंबर का एग्ज़ाम होने वाला है। इसमें सभी कैंडिडेट को सप्लीमेंट्री काउंट करके यहाँ पर एग्ज़ाम दिया जाएगा, जिनका किसी कारण पर परीक्षा छूट गया या फेल हो गए हैं या जीरो वन उनके मार्क्स में फिटिंग हुई है तो वो सप्लीमेंट्री में काउंट किए जाएंगे वो अपना एग्जाम जाके वहाँ पर दे सकते हैं। धन्यवाद।